हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the edge of science में। आज हम इस क्लास में एक ऐसे टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं जो बच्चों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम देता है। ये टॉपिक है हमारा RESONANCE EFFECT और इसी का दूसरा नाम क्या होता है, MESOMERIC EFFECT। Chemistry class 11 में ये चैप्टर, ये टॉपिक देखने के लिए मिलता है। जो चैप्टर है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, उस, उससे ये लिया गया है। और इसका जहां तक भी आप केमिस्ट्री पढ़ते हैं हर जगह बहुत ज्यादा यूज होता है, बहुत ज्यादा प्रयोग होता है। तो आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि RESONANCE EFFECT या MESOMERIC EFFECT होता क्या है, इसका कारण क्या होता है, क्यों होता है, ये कितने प्रकार का होता है और मॉलिक्यूल्स पर कैसे अप्लाई होता है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और हम पहले इसको छोटे-छोटे पॉइंट्स में एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, जो फर्स्ट पॉइंट आता है हमारा, फर्स्ट पॉइंट क्या है कि जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं, कोई भी मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल का बिहेवियर जो है वो उसकी लुईस स्ट्रक्चर से, सिंगल लुईस स्ट्रक्चर से नहीं बताया जा सकता, यानी कि नहीं एक्सप्लेन किया जा सकता है। तो क्या लिखेंगे, there are, there are many molecules, there are many molecules whose behavior, whose behavior cannot be explained by the single Lewis structure. पहला पॉइंट हमारा क्या है कि बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनके बिहेवियर को लुईस की जो सिंगल स्ट्रक्चर होती है उससे एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है, यानी कि लुईस की जो एक ही स्ट्रक्चर यानी कि लुईस स्ट्रक्चर होती है उससे हम मॉलिक्यूल्स के बिहेवियर को एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं। दूसरा पॉइंट क्या आता है फिर यहां से हमारा सेकंड पॉइंट की बात करते हैं। सेकंड पॉइंट क्या आता है यहां से, number two point, number two point आता है chemical structures, chemical structure can be written in two or more different form. ठीक है, ये हमारा नेक्स्ट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट में देखो, पहले पॉइंट में क्या बताया गया है कि अगर किसी मॉलिक्यूल की एक ही स्ट्रक्चर है तो उससे उसके बिहेवियर को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है। दूसरे पॉइंट में क्या कहा गया है कि केमिकल स्ट्रक्चर जो होती हैं वो क्या हो सकती हैं, एक, दो या दो से ज्यादा फॉर्म में लिखी जा सकती हैं। कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं जिनकी स्ट्रक्चर को टू या टू से ज्यादा फॉर्म में बनाया जा सकता है, यानी कि <clears throat> ऐसा नहीं है कि उनकी एक ही स्ट्रक्चर बनती है, एक से ज्यादा स्ट्रक्चर बन सकती हैं। नंबर थ्री पॉइंट में क्या बात करेंगे हम, ये देखो जो चीजें चल रही हैं यही बेसिक चीजें हैं, किसकी, रेजोनेंस की, इन्हीं पर रेजोनेंस डिपेंड करता है। These different structures, these different structures, these different structures are called resonating structure, resonating structure. इन्हीं स्ट्रक्चर्स को हम क्या बोलते हैं, जो ये डिफरेंट स्ट्रक्चर्स होती हैं इन्हीं को बोला जाता है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। ठीक है, अब देखिए कैसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती हैं, थोड़ा सा नीचे इसका, इसको एक्सप्लेन करते हैं। जैसे सपोज that क्या है हमारा, हम एक यहां एग्जांपल ले लें बेंजीन का। किसका एग्जांपल ले लें, बेंजीन का। ये एक बेंजीन की स्ट्रक्चर है, ये आपकी स्ट्रक्चर किसकी है, बेंजीन की। तो इसको ऐसे बनाया जा सकता है। ठीक है, ये आपने बेंजीन की स्ट्रक्चर पढ़ी है। इसमें क्या है कि बेंजीन जो है <coughs> बेंजीन के पास सिक्स कार्बन है, सिक्स हाइड्रोजन है, और इसके पास क्या है, डबल बॉन्ड है। यहां डबल बॉन्ड है, यहां डबल बॉन्ड है, यहां डबल बॉन्ड है, अल्टरनेट डबल बॉन्ड है। लेकिन अगर इसी स्ट्रक्चर की हम बात करें तो इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से भी बनाई जा सकती है। कैसे बन सकती है इसकी स्ट्रक्चर, एक और कि ये वाला जो बॉन्ड है आपका ये शिफ्ट करके कहां जाएगा, ये वाला बॉन्ड यहां आ जाएगा, ठीक है, और ये वाला बॉन्ड कहां जाएगा, यहां पर आ जाएगा, और ये वाला बॉन्ड कहां पे, यहां पर आ जाएगा। अब जब इसको बनाएंगे तो बॉन्ड आपके कहां लगेंगे, यहां पर। तो अगर इनको बोला जाए तो दोनों की दोनों है तो बेंजीन ही। यही तो हम बात बता रहे थे अभी कि बे-, अ, कोई भी मॉलिक्यूल जो होता है उसकी स्ट्रक्चर दो या दो से ज्यादा टाइप की बनाई जा सकती है। तो इस तरह से ये बेंजीन की कितनी स्ट्रक्चर हो गई, टू स्ट्रक्चर हो गई। अब इसको, इसकी अगर हम शिफ्टिंग कराएं तो इसका बॉन्ड शिफ्ट होके कहां आ सकता है, यहां, इसका कहां आ सकता है, यहां, और इसका क्या आ सकता है, यहां।
यानी कि ये दोनों स्ट्रक्चर जो हैं एक ही हैं, इसकी शिफ्टिंग से ये वाली स्ट्रक्चर बन सकती है और इसमें इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग से ये वाली बन सकते, बन सकती है। ये जो बोथ साइड एरो होता है यही रेजोनेंस स्ट्रक्चर को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि जो दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगी उनके बीच में ये बोथ साइड एरो से लगाया जाता है, यानी कि बोथ साइड एरो से रिप्रेजेंट होती हैं। अब देखिए इसी से क्या पता लगा, यहां इसी से आपकी सारी चीजें जो हमने पॉइंट में लिखी थी वो क्लियर हो गई हैं। ठीक है, क्या लिखा था हमने कि केमिकल स्ट्रक्चर जो होती हैं वो टू और मोर डिफरेंट फॉर्म में बन सकती हैं, तो दोनों फॉर्म क्या है, डिफरेंट है, है ना। और क्या होता है, इन्हीं को क्या बोला जाएगा, इन्हीं को रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बोला जाएगा या रेजोनेंस स्ट्रक्चर बोला जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट में क्या लिखना है आपको, बस चार पांच पॉइंट लिखने हैं और इन चार पांच पॉइंट में आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। फोर पॉइंट क्या है, all resonating structures are imaginary structures. जितनी भी आपकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होती हैं वो क्या होती हैं, all resonating structures are imaginary imaginary structures. ये क्या होती हैं, सारी की सारी इमेजिनरी स्ट्रक्चर होती हैं। अभी इसको और आगे एक्सप्लेन करते हैं। नंबर फाइव, फाइव पॉइंट की बात करते हैं। फाइव पॉइंट में क्या है, resonance structure, resonance structure are made by the shifting of pi electrons. देखो यही अभी अब आपको बताया था हमने, जब बेंजीन की बात कही थी तो बेंजीन में आपको यही बताया था कि जो यहां से पाई इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी कि जो आपका डबल बॉन्ड है वही तो शिफ्ट हुआ है, और डबल बॉन्ड में कौन से इलेक्ट्रॉन होते हैं, डबल बॉन्ड में होते हैं पाई इलेक्ट्रॉन, यानी कि यहां से जो शिफ्टिंग हुई है वो हुई है पाई इलेक्ट्रॉन की। <clears throat> अगर आपका पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा तभी आपकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगी। ठीक है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो होती हैं दोनों की दोनों, जैसे ये दो स्ट्रक्चर बेंजीन की बनी है, तो इनमें से अगर पूछा जाए आपसे कि बेंजीन की एक्चुअल स्ट्रक्चर कौन सी है, तो बेंजीन की इनमें से एक्चुअल स्ट्रक्चर कोई सी भी नहीं है, दोनों की दोनों क्या स्ट्रक्चर हैं, ये इमेजिनरी स्ट्रक्चर हैं। ठीक है, यही सारी बातें हमने पॉइंट्स में कही हैं। एक पॉइंट और रह गया है, पॉइंट नंबर सिक्स। पॉइंट नंबर सिक्स पढ़ते हैं यहां से, क्या है, none of them, none of them can explain all the all the properties of the molecule. ठीक है, मतलब <clears throat> इन दोनों में से कोई सी भी स्ट्रक्चर ऐसी नहीं है जो मॉलिक्यूल की कंप्लीट प्रॉपर्टी को, जितनी भी प्रॉपर्टीज होती हैं उन सबको एक्सप्लेन कर देगी। ठीक है, चलिए थोड़ा सा एक बार फिर से स्टार्टिंग से देखते हैं क्या क्या चीजें थी। देखिए, जो लुईस की स्ट्रक्चर होती है यानी कि सिंगल स्ट्रक्चर होती है, उससे हम किसी भी मॉलिक्यूल्स के बिहेवियर का पता नहीं लगा सकते हैं, उसके बिहेवियर को एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। ठीक है, अब नहीं कर सकते हैं तो कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं जिनकी जो होती हैं दो या दो से ज्यादा फॉर्म होती हैं, यानी कि जो दो से दो, दो या दो से ज्यादा फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकते हैं। जो एग्जिस्ट कर सकते हैं वही जो स्ट्रक्चर होती है उनकी, वही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहलाती हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है, these different structures are called resonating structure. यही स्ट्रक्चर क्या कहलाती हैं आपकी, यही स्ट्रक्चर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहलाती हैं। ठीक है, नीचे क्या है, all resonating structures are imaginary, यानी कि क्या होती हैं, यही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्या होती हैं, ये सारी की सारी इमेजिनरी होती हैं, यानी कि इनमें से जो वास्तविक स्ट्रक्चर होती है वो कोई सी भी नहीं होती, दोनों क्या होती हैं, दोनों काल्पनिक होती हैं, इमेजिनरी होती हैं। आगे बात करते हैं तो आगे क्या है, resonance structures are made by the shifting of pi electrons. किससे के शिफ्ट होने से बनती हैं, पाई इलेक्ट्रॉन के शिफ्ट होने से बनती हैं। ठीक है, अगर पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट होगा तो ये स्ट्रक्चर बनेंगी। लास्ट पॉइंट है, none of them can can explain all the properties of the molecule, यानी कि इनमें से एक भी स्ट्रक्चर ऐसी नहीं है जो इस मॉलिक्यूल की एक्चुअल स्ट्रक्चर को क्या कर पाए, एक्सप्लेन कर पाए। इनमें से कोई भी स्ट्रक्चर ऐसी नहीं है जो इसकी एक्चुअल स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन कर पाए। चलिए अब वास्तविकता क्या है उस पर चलते हैं। देखिए जो इन, इसमें बेंजीन में आपके कैसे बॉन्ड है, <coughs> अल्टरनेट सिंगल डबल बॉन्ड है। ये यहां पर डबल है, सिंगल है, डबल है, सिंगल है, है ना, ऐसे करके हैं। तो जहां पर भी डबल बॉन्ड होते हैं वहां पर क्या होता है, वहां पर इलेक्ट्रॉन कौन सा होता है, पाई इलेक्ट्रॉन होता है। यानी कि यहां पर क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन है, यहां पर क्या है, पाई इलेक्ट्रॉन है, ये भी और ये भी पाई इलेक्ट्रॉन है और ये भी पाई इलेक्ट्रॉन है। ये क्या होते हैं, पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो एक्चुअली रेजोनेंस में होता क्या है, जो रेजोनेंस होती है उसमें पाई इलेक्ट्रॉन्स की शिफ्टिंग होती है, यानी कि पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, शिफ्ट करते हैं। ठीक है, जहां सिंगल था वहां क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, और जहां डबल था वहां क्या हो जाएगा, सिंगल हो जाएगा।
ठीक है, अब देखिए जहां कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन के बीच में क्या है, डबल बॉन्ड है, वहां पर ये क्या है, यहां पर सपोज that ये यहां पर डबल बॉन्ड है, क्या है यहां पर, डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड। तो यहां का जो बॉन्ड एंगल होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए वन थर्टी फोर पीएम। ठीक है, कितना होना चाहिए, वन थर्टी फोर पिकोमीटर। ये क्योंकि कार्बन कार्बन के डबल बीच में जब डबल बॉन्ड होता है तो उसका क्या होता है, एक सौ चौंतीस पिकोमीटर होती है उसकी बॉन्ड लेंथ, यानी कि इसका जो बॉन्ड लेंथ होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, वन थर्टी फोर पिकोमीटर। ठीक है, अब अगर हम सिंगल बॉन्ड की बात करते हैं जहां पर क्या है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, जैसे यहां, यहां क्या है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड, तो इसका जो होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 154 पीएम होना चाहिए, 154 पीएम, क्योंकि 154 पीएम किसका होता है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड का, ठीक है, बॉन्ड लेंथ होता है। लेकिन एक्सपेरिमेंटली ये पता लगा कि जो बेंजीन होती है, बेंजीन के बीच में, बेंजीन में जो बॉन्ड लेंथ होता है, कार्बन कार्बन के बीच में जितने भी कार्बन होते हैं सबके बीच में जो बॉन्ड लेंथ होता है वो कितना होता है, वो होता है 139 पीएम। इससे पता क्या लगा, इससे पता ये लग गया कि बेंजीन में जितने भी कार्बन होते हैं सबके बीच में एक जैसा ही बॉन्ड होता है, डिफरेंट डिफरेंट बॉन्ड नहीं होते, है ना। लेकिन इन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से हमें क्या पता लग रहा था कि बेंजीन के बीच में क्या होते हैं, जो बॉन्ड होते हैं वो कैसे होते हैं, सिंगल और डबल होते हैं। अब जब सिंगल डबल बॉन्ड होते हैं तो जहां कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड था उसका बॉन्ड लेंथ होना चाहिए था 154 पिकोमीटर और डबल बॉन्ड का होना चाहिए था 134 पिकोमीटर। लेकिन एक्चुअली एक्सपेरिमेंटली ये पता लगा कि इसका जो बॉन्ड लेंथ होता है वो कितना होता है, वो होता है 139 पिकोमीटर। इससे पता लगता है कि जो बेंजीन की स्ट्रक्चर है ना तो ये सही है और ना ये सही है। फिर बेंजीन की स्ट्रक्चर सही है कौन सी? एक्चुअली ये जो बॉन्ड होते हैं, पाई बॉन्ड जिनको बोला जा रहा है, इनका जो रोटेशन होता है वो बहुत ज्यादा फास्ट होता है, बहुत ज्यादा फास्ट होता है तो वो कुछ इस तरह का बन जाता है बेंजीन के अंदर, यानी कि रोटेशन इतना तेज होता है कि वो कुछ इस तरह के दिखाई देते हैं। ठीक है, तो <clears throat> सारे जितने भी कार्बन हैं, कार्बन का सबका नेचर एक जैसा हो जाता है। कार्बन का सबका नेचर क्या हो जाता है, एक जैसा हो जाता है। और जब एक जैसा नेचर हो जाएगा तो क्या आ जाएगी यहाँ की, अगर बॉन्ड लेंथ की बात करेंगे तो यहाँ की जो बॉन्ड लेंथ आ जाएगी वही 139 पीएम आ जाएगी। यानी कि यहाँ क्या होगा, all carbon single bond carbon bond length are equal. और ये रहेगी भी कितनी, ये रहेगी 139 पीएम। कितनी रहेगी ये, 139 पीएम। बॉन्ड लेंथ रहेगी कितनी, 139 पीएम रहेगी। और यहां ये जो हुआ है ये क्या हुआ है, ये हुआ है delocalisation of pi electron, delocalisation of pi electron. इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो स्ट्रक्चर है ना तो आपकी ये फर्स्ट वाली बिल्कुल ठीक थी ना सेकंड वाली थी, यानी कि बेंजीन में ना तो सिंगल बॉन्ड होते हैं और ना ही डबल बॉन्ड होते हैं। अगर सिंगल बॉन्ड होते तो बॉन्ड लेंथ होनी चाहिए थी, सारी की सारी बॉन्ड लेंथ कितनी होनी चाहिए थी, 134 पीएम। और अगर बेंजीन में सारे के सारे डबल बॉन्ड होते कार्बन कार्बन के बीच में तो कितनी होनी चाहिए थी, 154 पिकोमीटर। अब ना तो ये 134 है ना ये 154 है, ये कितनी है, 139। इसका मतलब बेंजीन में जो बॉन्ड है ना तो सिंगल है ना डबल है, फिर हैं कौन से, सिंगल से कुछ ज्यादा हैं और डबल से कुछ कम है, यानी कि सिंगल और डबल के इंटरमीडिएट बॉन्ड प्रेजेंट हैं। किसमें, बेंजीन में। ना तो डबल है यानी कि डबल से ज्यादा बॉन्ड है और सिंगल से कम है, सॉरी डबल से कम है और सिंगल से ज्यादा है, यानी कि सिंगल और डबल का इंटरमीडिएट बॉन्ड किसमें प्रेजेंट है, बेंजीन में। तो ये जो बेंजीन की स्ट्रक्चर ये दो जो दो बनी है ये क्या कहलाएंगी इसकी, ये कहलाएंगी resonance, resonating structure, resonating structure. और ये वाली जो कहलाएगी ये कहलाएगी रेजोनेंस हाइब्रिड, और यही आपकी होगी एक्चुअल स्ट्रक्चर इसकी, यानी कि सही स्ट्रक्चर। ये क्या कहलाएगी, रेजोनेटिंग या रेजोनेंस हाइब्रिड। ठीक है, ये क्या कहलाएगी, यही कहलाएगी आपकी रेजोनेंस हाइब्रिड, ठीक है, या रेजोनेटिंग हाइब्रिड। I hope यहां तक आपको समझ में <clears throat> आ गया होगा। एक सेकंड एग्जांपल लेते हैं, इसी तरह से एक और एग्जांपल लेके आपको एक्सप्लेन करते हैं। एग्जांपल किसका लेंगे, एग्जांपल ले रहे हैं CO2 का, कार्बन डाइऑक्साइड का। देखिए CO2, CO2 की जब हम बात करते हैं तो CO2 की हम जब भी स्ट्रक्चर बनाते हैं कुछ ऐसे बनती है, यानी कि C, यहां पर क्या होता है O, यहां पर क्या होता है O, इसके पास यहां क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इधर भी किसके इलेक्ट्रॉन होंगे, इधर भी ये ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन होते हैं ऐसे करके। और जो इलेक्ट्रॉन यहां पर आते हैं ये किसके आ गए, ये सपोज that red वाले आपके आ गए हैं कार्बन के। ये आपकी लुईस स्ट्रक्चर हो जाती है। इस तरह से यहां इसका ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाता है, कार्बन का ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाता है और ऑक्सीजन का ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, ऐसा होने से क्या हुआ, यहां पर जो कार्बन था आपका, कार्बन ऑक्सीजन के साथ भी डबल बॉन्ड बना लेता है और दूसरे ऑक्सीजन के साथ भी डबल बॉन्ड बना लेता है। और इसके पास क्या रहते हैं, इनके पास रहते हैं लोन पेयर, दो दो लोन पेयर। किसके पास, का, ऑक्सीजन के पास। <clears throat> अब होता क्या है, यहां से इसी स्ट्रक्चर को अगर हम लेके चलें जो आपके सामने है, तो यहां क्या होगा, यहां होगा क्या, इसकी एक और स्ट्रक्चर बन जाएगी। क्या स्ट्रक्चर इसकी बन जाएगी कि ये वाला जो लोन पेयर है, ये जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर किसके ऊपर शिफ्ट कर जाए, यहां, और यहां से ये पाई इलेक्ट्रॉन कहां पर शिफ्ट कर जाए, यहां पर। तो इस तरह से एक और स्ट्रक्चर बन जाएगी, यानी कि सी, और यहां पर क्या आ जाएगा, बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा, ऊपर आपका एक ही लोन पेयर रहेगा और चार्ज कैसा हो जाएगा, इस पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव, और यहां पर बॉन्ड कैसा आ जाएगा, सिंगल, और लोन पेयर कितने हो जाएंगे, लोन पेयर हो जाएंगे थ्री, और चार्ज कैसा आ जाएगा, चार्ज आ जाएगा नेगेटिव। ठीक है, लेकिन एक और स्ट्रक्चर कैसी बन सकती है, यहां से एक और स्ट्रक्चर बन जाएगी कि जब आपका जो ये ट्रिपल बॉन्ड है जब इस वाले ऑक्सीजन के साथ आ जाएं, यानी कि यहां आ जाएं और ये सिंगल बॉन्ड इधर आ जाए, इस पर एक लोन पेयर नहीं तीन लोन पेयर रहेंगे और इस पर रहेगा एक लोन पेयर, इस पर चार्ज आपका आएगा पॉजिटिव और इस पर चार्ज आ जाएगा निगेटिव। तो इस तरह से जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड की तीन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएंगी। ठीक है, मान लिया ये आपका कार्बन था, कार्बन को अगर हम नंबर दे दें, ये अगर आपका कार्बन वन था, सॉरी ऑक्सीजन वन था, ऑक्सीजन को नंबर दे दें, ये टू था, तो यहां कार्बन वन की और ऑक्सीजन वन और कार्बन के साथ में डबल बॉन्ड है और ऑक्सीजन टू और कार्बन के साथ में भी डबल बॉन्ड है, लेकिन यहां वन के साथ ट्रिपल बॉन्ड हो गया है और टू के साथ सिंगल बॉन्ड हो गया है। यहां वन के साथ सिंगल हो गया है और टू के साथ ट्रिपल हो गया है, यानी कि ये तीन स्ट्रक्चर बन सकती हैं। अगर हम कोई और चौथी स्ट्रक्चर बनाना चाहें तो और चौथी कोई भी स्ट्रक्चर एग्जिस्ट नहीं करेगी।
अब आपसे अगर पूछा जाता है कि इनमें से सही स्ट्रक्चर कौन सी है, तो देखिए इनमें से सही स्ट्रक्चर कोई सी भी नहीं है, क्योंकि ये तीनों की तीनों ही स्ट्रक्चर आपकी क्या है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अब यहां से हमें पता क्या लगा, हमें पता जो लगा, क्या क्या चीजें पता लगी यहां से कि जो कार्बन कार्बन के बीच में, जो कार्बन ऑक्सीजन के बीच में आपका कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड है, यानी कि जो ये डबल बॉन्ड है, ठीक है, डबल बॉन्ड का जो बॉन्ड लेंथ यहां दिया होगा, ये जो कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड है, सी डबल बॉन्ड ओ जो है, इसका जो लेंथ होना चाहिए था वो कितना होना चाहिए था, कार्बन ऑक्सीजन के बीच में अगर डबल बॉन्ड आता है तो इसका जो लेंथ होता है वो कितना होता है, 122 पीएम होता है, 122 पीएम कितना होता है, 122 पीएम होता है। और अगर कार्बन ऑक्सीजन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड आता है तो इसका जो क्या होता है, बॉन्ड लेंथ होता है वो कितना होता है, वो होता है 110 पीएम, 110 पीएम। लेकिन एक्सपेरिमेंटली जो पता लगा, वो एक्सपेरिमेंटली पता हमें ये लगा कि CO2 में जो बॉन्ड लेंथ होती है वो कितनी होती है, वो होती है CO2 की, अगर CO2 की बॉन्ड लेंथ पढ़ी जाए तो CO2 की जो बॉन्ड लेंथ होती है वो कितनी होती है, वो होती है 115 पीएम, 115 पीएम, इतनी बॉन्ड लेंथ होती है कार्बन डाइऑक्साइड में। तो इससे पता क्या लगता है, इससे पता ये लगता है कि ना तो कार्बन में डबल बॉन्ड होता है, ना कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड होता है, ठीक है। <clears throat> अब कार्बन में ना डबल बॉन्ड होता है ना ट्रिपल बॉन्ड होता है, तो फिर कौन सा बॉन्ड होता है? एक्चुअली कार्बन में जो बॉन्ड होता है वो डबल और ट्रिपल बॉन्ड का इंटरमीडिएट होता है। क्योंकि देखो अगर डबल होना चाहिए था कार्बन ऑक्सीजन के बीच में तो 122 पीएम होनी चाहिए थी, और ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए था तो 110 पीएम होनी चाहिए थी, लेकिन निकली कितनी इन दोनों का इंटरमीडिएट, that is 115, 115। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो यहां पर इसकी बॉन्ड लेंथ होती है वो 115 होती है। इसका मतलब ना तो कार्बन ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड होता और ना ही ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो फिर कौन होता है, यानी कि डबल से थोड़ा सा ज्यादा होता है और ट्रिपल से थोड़ा सा कम होता है, तो फिर क्या होता है, इन दोनों का इंटरमीडिएट होता है। अब अगर इसकी स्ट्रक्चर बनाने लगे कि इसकी सही स्ट्रक्चर क्या होगी, तो इसकी जो सही स्ट्रक्चर होगी, इसकी सही स्ट्रक्चर कौन सी होगी कि C C double bond O और यहां भी डबल बॉन्ड ओ, और फिर आ, कैसे शो करेंगे, यहां इस ऐसे करके डॉटेड लाइन से शो करेंगे, ठीक है। यानी कि इनके जो बॉन्ड होंगे वो बराबर होंगे, ना तो ट्रिपल होंगे ना डबल होंगे। <coughs> इसी को आपका बोला जाएगा रेजोनेंस, रेजोनेंस हाइब्रिड। यही आपका क्या है, रेजोनेंस हाइब्रिड है, ठीक है। और कुछ एग्जांपल लेके आपको एक्सप्लेन करते हैं यही चीज, एक दो एग्जांपल और लेते हैं। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं हम, यहीं से एक एग्जांपल क्या लेते हैं, R single bond C double bond O single bond O H. एक एग्जांपल तो ये लेते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड का, ठीक है। एक एग्जांपल कहाँ का लेते हैं हम, एक और ले रहे हैं R single bond N double bond O single bond O, इस पर चार्ज है पॉजिटिव और इस पर चार्ज है निगेटिव, ठीक है। <coughs> दूसरा ये ले लेते हैं, तीसरा एक और ले लेते हैं R single bond C double bond O single bond H, aldehyde का एक ले लेते हैं, ठीक है। तो ये ले लिए हमने। अब देखिए इसमें कहां कहां किस किस के पास लोन पेयर है। यहां इसके पास दो लोन पेयर है, इसके पास भी यहां दो लोन पेयर है, यहां की बात करेंगे तो इसके पास भी दो लोन पेयर है, ठीक है। और जो ये ओ निगेटिव आया है, ओ निगेटिव के पास कितने लोन पेयर रहे होंगे, ओ निगेटिव के पास लोन पेयर रहे होंगे थ्री, इसमें भी टू लोन पेयर है, ठीक है। तो एक हो गया आपका कार्बोक्सिलिक एसिड, एक हो गया आपका नाइट्रोएल्केन और एक हो गया आपका एल्डिहाइड। अब देखिए यहां से इसकी अगर हम रेजोनेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं तो इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी क्या। देखिए यहां से क्या होगा, ये वाला जो आपका डबल बॉन्ड होगा ये इस पर शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ये इस पे शिफ्ट होगा तो यहां से ये इलेक्ट्रॉन पेयर यहां पहुंच जाएगा, डबल बॉन्ड बना लेगा। अर्थात जो स्ट्रक्चर बनेगी वो बनेगी आर सिंगल बॉन्ड सी, और यहां पर बॉन्ड सिंगल हो गया और यहां पर बॉन्ड हो गया है डबल ओ, और इसके पास क्या है, एच है, ठीक है। यहां जो लोन पेयर आएगा आपका, इस पर चार्ज कैसा आ जाएगा, इस पर चार्ज आ जाएगा आपका पॉजिटिव, ठीक है। और इस पर जो चार्ज आ जाएगा आपका कितने लोन पेयर आए यहां पर, छह लोन पेयर। इस पर चार्ज कैसा आ जाएगा, इस पर चार्ज आ जाएगा छह इलेक्ट्रॉन, मतलब तीन लोन पेयर निगेटिव। ठीक है, अब यहां से क्या कहा जा रहा है, <coughs> आगे क्या होगा, यहां देखिए डबल बॉन्ड आ गया है, यहां सिंगल बॉन्ड आ गया है, इस पर पॉजिटिव है, इस पर निगेटिव है, यानी कि ओवरऑल तो मॉलिक्यूल पर कोई चार्ज है ही नहीं। अब ये दोनों क्या हुई, अगर इसमें इससे फिर कन्वर्ट करने की कोशिश करें तो ये इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएगा और ये वाले इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे, यानी कि ऊपर वाली स्ट्रक्चर बनेगी। इससे पता लगता है कि जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड की जो स्ट्रक्चर बनती है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है, वो टू बनती है। लेकिन आपसे अगर पूछा जाए कि ये दोनों में से सही स्ट्रक्चर कार्बोक्सिलिक एसिड की कौन सी है, तो इसमें से सही स्ट्रक्चर कोई भी नहीं है। ठीक है, इसमें से सही स्ट्रक्चर कोई भी नहीं है। तो ये दोनों कैसी हुई आपकी, ये दोनों हुई आपकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। फिर इसकी जो सही स्ट्रक्चर है वो क्या होगी, जो सही स्ट्रक्चर होगी, सही स्ट्रक्चर होगी आर सिंगल बॉन्ड सी, और यहां पर क्या आया आपका, यहां पर आ गया है सिंगल बॉन्ड ओ, इस पर चार्ज कैसा, निगेटिव चार्ज, और यहां पर डबल बॉन्ड ओ, इस पर चार्ज लोन पेयर के साथ पॉजिटिव चार्ज। तो सही स्ट्रक्चर है कौन सी, जो सही स्ट्रक्चर होंगी इसकी वो क्या होंगी कि यहां पर इसके साथ ये जो बॉन्ड आएंगे कुछ इस तरह से आएंगे, यानी कि इसमें ना तो सिंगल बॉन्ड है ना इसमें डबल बॉन्ड है। इसका जो बॉन्ड है वो सिंगल से कुछ ज्यादा है और डबल से कुछ कम है। यही आपका कहलाएगा रेजोनेंस हाइब्रिड। ठीक है, और ऊपर वाली स्ट्रक्चर कहलाएंगी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अब जैसे सेकंड वाले की बात करते हैं, <coughs> यहां क्या होगा, देखिए यहां क्या होगा, यहां पे क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रॉन है कौन से वाले, ये वाले, ये यहां शिफ्ट कर जाएंगे और ये वाला यहां शिफ्ट कर जाएगा। ऐसा करने से क्या होगा, आर सिंगल बॉन्ड एन और इस पर क्या आएगा, निगेटिव चार्ज आ जाएगा विद थ्री लोन पेयर, और इस पर चार्ज कैसा आ जाएगा, इस पर चार्ज आ जाएगा, मतलब इसका पर चार्ज कोई नहीं आएगा, चार्ज इसका खत्म हो जाएगा। ठीक है, अब पूछा जा रहा है कि इन दोनों में से एक्चुअल स्ट्रक्चर है कौन सी, तो इन दोनों में से कोई सी भी स्ट्रक्चर इसकी रियल स्ट्रक्चर <coughs> नहीं है। <coughs> फिर कौन सी इसकी रेजोन-, अ, रियल स्ट्रक्चर है? इसकी जो रियल स्ट्रक्चर बनेगी वो कुछ इस तरह से बनेगी, ठीक है। और यहां पर क्या रहेगा, यहां पर डॉटेड लाइन आएगी, ये इस पर आएगा पॉजिटिव चार्ज और यहां पर आएगा निगेटिव चार्ज, यानी कि यही इसकी क्या होगी, यही इसका होगा रेजोनेंस हाइब्रिड, रेजोनेंस हाइब्रिड। और बाकी ऊपर की जो दो स्ट्रक्चर हैं ये क्या होंगी, ये होंगी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए यहां से बात करते हैं लास्ट वाले की, जो आपका एक एल्डिहाइड लिया गया है, ठीक है। एल्डिहाइड जो लिया गया है, देखिए इसमें अगर ये बॉन्ड यहां शिफ्ट कर भी जाए, ये वाला बॉन्ड यानी कि पाई इलेक्ट्रॉन यहां शिफ्ट कर भी जाए, तो यहां पर बॉन्ड चेंज नहीं होगा, उस पर चार्ज कैसा रहेगा, निगेटिव ही रहेगा। इससे पता क्या लगता है, ये रेजोनेंस शो नहीं करेगा। कुछ ऐसे भी कंपाउंड होते हैं जिनमें पाई इलेक्ट्रॉन तो है लेकिन वो रेजोनेंस शो नहीं करते। आगे चल के हम इन्हीं का जिक्र करेंगे। देखिए अब हमें क्या बताना है कि रेजोनेंस के लिए जरूरी चीजें क्या होती हैं। आपने इतने सारे एग्जाम्पल में बार-बार एक ही चीज देखी होगी कि रेजोनेंस के लिए एक चीज बहुत जरूरी है और वो क्या है, प्रेजेंस ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन। क्या है, presence of pi electrons, presence of pi electrons, यानी कि पाई इलेक्ट्रॉन होंगे तो इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग होगी तो कंपाउंड रेजोनेंस शो करेगा। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि जिस भी कंपाउंड में पाई इलेक्ट्रॉन होंगे <coughs> वो रेजोनेंस शो करेगा। अभी आपके सामने एक एग्जाम्पल ऐसा ही लिया है जिसके पास पाई इलेक्ट्रॉन थे लेकिन उसने फिर भी रेजोनेंस शो नहीं की। तो ऐसे ही कुछ कंपाउंड्स अब आइए देखते हैं हम। अगर आपको ये कंपाउंड दे दिया जाए R single bond C H two single bond C H three, तो ये आपका रेजोनेंस शो नहीं करेगा, यानी कि इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बनाई जा सकती है। ऐसे ही एक कंपाउंड अभी आपको दिया था R single bond C H O, R C H O, इसकी अगर आर की जगह हम ले लें सी एच थ्री और इसकी आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने लगें तो इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बन पाएगी। ऐसे ही कंपाउंड क्या है आपका C H two double bond C H two, इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बन पाएगी। ऐसे ही अगर एक कंपाउंड ले लें हम, ये कंपाउंड ले लें, इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बन पाएगी। अगर ये कंपाउंड ले लेते हैं तो इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बन पाएगी। ऐसे ही एक कंपाउंड हमने ये लिया, क्या इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकती है? नहीं। ठीक है, तो ये कंपाउंड्स ऐसे कंपाउंड्स लिए गए हैं जिनमें आप अगर देखेंगे तो पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। देखिए पहले वाले में तो पाई इलेक्ट्रॉन नहीं है, चलिए पाई इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दूसरे वाले में पाई इलेक्ट्रॉन है, यानी कि सी ओ के साथ में डबल बॉन्ड बनाता है तो यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। ठीक है, यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, टू पाई इलेक्ट्रॉन है, यहां पर भी पाई है और यहां पर भी पाई है। तो इससे यह पता लगता है कि पाई इलेक्ट्रॉन के होने से ही, होने मात्र से ही रेजोनेंस नहीं बनाई जा सकती, यानी कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर केवल कि हम इस बात से नहीं कह सकते कि यहां पाई इलेक्ट्रॉन है तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगी। केवल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इस बात पर निर्भर नहीं करती कि पाई इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। ठीक है, अगर पाई इलेक्ट्रॉन है तो भी ऐसा हो सकता है कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ना बने। फिर उसके लिए क्या जरूरत होती है, क्या-क्या चीजें चाहिए। ठीक है, देखिए अब क्या-क्या चीजें चाहिए होती हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के लिए, यानी कि रेजोनेंस शो करने के लिए क्या जरूरत होती है, रिक्वायरमेंट्स जो होती हैं वो क्या होती हैं। तो यहां क्या आएगा, to show resonance, to show resonance the compounds must have, must have conjugated system, conjugated system. ठीक है, यानी कि क्या होना चाहिए, कंपाउंड, कंपाउंड्स के पास कॉन्जुगेटेड सिस्टम होना चाहिए। केवल ये नहीं है कि पाई इलेक्ट्रॉन ही हो और वो रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना लेगा। ठीक है, तो हमें यह भी तो पहचान आनी चाहिए कि कौन से कंपाउंड्स ऐसे हैं कि पाई इलेक्ट्रॉन होने के बावजूद <coughs> रेजोनेंस नहीं बनाते। तो क्या होना चाहिए, कंजुगेट सिस्टम होना चाहिए। और कंजुगेट सिस्टम किसका होना चाहिए, ये होना चाहिए पाई इलेक्ट्रॉन्स का। किसका होना चाहिए, पाई इलेक्ट्रॉन्स का।
पाई इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उनका कंजुगेटिव, कंजुगेट सिस्टम होना चाहिए। अब क्या क्या होना चाहिए, चार पांच बातें, पांच बातें आपको बताएंगे और ये याद रखना यही सारे कंपाउंड्स क्या करेंगे, रेजोनेंस शो करेंगे। देखिए सबसे पहला कौन सा लेते हैं, अगर हम फर्स्ट की बात लेते हैं तो फर्स्ट क्या होना चाहिए, फर्स्ट ये होना चाहिए कि जैसे ये लिया गया है C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, पहली बात ये कही। दूसरी बात की अगर करते हैं हम बात तो क्या होना चाहिए, C H two double bond C H single bond C H two और चार्ज पॉजिटिव। नेक्स्ट क्या होना चाहिए, नेक्स्ट होना चाहिए C H two double bond C H single bond C H two charge negative, ठीक है। और क्या होना चाहिए, C H two double bond C H single bond N H two और इसके ऊपर लोन पेयर। और इसके आगे क्या होना चाहिए, C H two double bond C H single bond C H two इसके ऊपर लोन पेयर। ये पांच वो कंडीशन है जो आपके रेजोनेंस को बताएंगी, जिनसे आप कहेंगे कि रेजोनेंस कौन से कंपाउंड्स में होगा। इन पांचों से ही आपको रेजोनेंस की पहचान हो जाएगी। अब देखिए बारी-बारी से यहां क्या करते हैं, इनको एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है, कि इनकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगी तो क्या बनेंगी। देखो क्या होना चाहिए, देखो पहले में क्या है, कंजुगेट सिस्टम है, चार कार्बन है और अल्टरनेट सिंगल डबल बॉन्ड आ गए हैं। दूसरे वाले में क्या है, अगर दूसरे में देखेंगे यहां तो यहां आपका कंजुगेट सिस्टम के साथ पॉजिटिव चार्ज है, डबल बॉन्ड के साथ निगेटिव चार्ज है, डबल बॉन्ड के साथ इलेक्ट्रॉन पेयर है, ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन यानी कि लोन पेयर है, और यहां पर क्या है, एक फ्री रेडिकल है यानी कि एक फ्री इलेक्ट्रॉन है। अब देखो अगर पहले की आप स्ट्रक्चर बनाना चाहेंगे तो पहले की स्ट्रक्चर कैसे बनेगी, कैसे बनेगी कि ये वाला बॉन्ड आपका यहां शिफ्ट हो जाएगा और ये वाला बॉन्ड कहां जाएगा आपका, यहां आ जाएगा। तो इसकी जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगी कुछ इस तरह से बन जाएगी, C H two single bond C H double bond C H single bond C H two, और इस पर चार्ज आ जाएगा, पहले वाले पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव और इस पर चार्ज आ जाएगा निगेटिव। तो ये इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो गई है ना। क्या कहलाएगी ये इसकी, ये इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ही कहलाएगी। अगर दूसरे की बात करते हैं तो दूसरे में ये वाला बॉन्ड कहां शिफ्ट हो सकता है, यहां शिफ्ट हो सकता है। जैसे ही ये बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा तो जो सी एच टू पहला वाला रहेगा इस पर चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव और स्ट्रक्चर बन जाएगी कुछ इस तरह से। इस पर चार्ज क्या आ गया, इस पर चार्ज आ गया पॉजिटिव। तीसरे में क्या होगा, ये वाला बॉन्ड यहां शिफ्ट कर जाएगा और जैसे ही ये यहां शिफ्ट करेगा पहले वाले पर चार्ज आ जाएगा निगेटिव और जहां निगेटिव चार्ज था वहां बन जाएगा डबल बॉन्ड, ठीक है। तो ये क्या हो गई इसकी, ये भी इसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो गई है। अब इसमें क्या होगा, लोन पेयर वाले में जो आपका लोन पेयर है, ये लोन पेयर कहाँ शिफ्ट कर जाएगा, यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, और जैसे ही लोन पेयर यहाँ शिफ्ट करेगा तो ये कहाँ पहुंच जाएगा, इस कार्बन के पास पहुंच जाएगा। इससे क्या बनेगा, इससे बनेगा आपका सी एच टू, और सी एच टू पर चार्ज कैसा आया, निगेटिव, ठीक है, और यहां पर सी एच और डबल बॉन्ड एन एच टू, और एन पर चार्ज आ जाएगा आपका पॉजिटिव, ठीक है। इसमें क्या होगा, फ्री इलेक्ट्रॉन में ये यहां आ जाएगा और फ्री, फ्री इलेक्ट्रॉन कहां पहुंच जाएगा, पहले कार्बन पर पहुंच जाएगा, यानी कि C H two single bond C H double bond C H two, और फ्री इलेक्ट्रॉन कहां है आपका, ये रहा यहां पर फ्री इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यानी कि ये पांच कंडीशंस हैं जिनमें आपकी कोई भी कंपाउंड रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना सकता है। यानी कि ये पांच तरीके हैं जिनसे रेजोनेंस का पता लगाया जा सकता है कि कौन सा कंपाउंड आपका रेजोनेंस बनाएगा। <coughs> अब देखो इनमें पांचों में पाई इलेक्ट्रॉन होने के साथ साथ कॉन्जुगेटेड सिस्टम भी हैं, ठीक है। बाकी आपको जो ऊपर कुछ एग्जाम्पल दिए थे उनमें कंजुगेटेड सिस्टम नहीं था, इसीलिए वो क्या नहीं बना पा रहे थे, वो रेजोनेंस नहीं बना पा रहे थे, ठीक है। तो ये यहां तक तो था रेजोनेंस का कि रेजोनेंस होता क्या है, रेजोनेंस की पहचान कैसे करते हैं, ठीक है। अब बात आती है आगे कि रेजोनेंस कितने प्रकार का होता है, रेजोनेंस के टाइप की बात करते हैं, रेजोनेंस कितने टाइप का होता है। चलिए आगे आगे चलते हैं वीडियो में। तो अब किसकी बात करते हैं हम, टाइप्स ऑफ रेजोनेंस की। Types of types of resonance effect, ठीक है, टाइप्स ऑफ RESONANCE EFFECT, यानी कि रेजोनेंस हमारा क्या होता है, <clears throat> कितने टाइप का होता है, ठीक है। तो जो हमारा रेजोनेंस है ये आपका टू टाइप्स का होता है, ठीक है। रेजोनेंस या MESOMERIC EFFECT कितने टाइप का होता है, ये टू टाइप का होता है। अब टू टाइप में कौन सा होता है, एक तो होता है प्लस आर और दूसरा कौन सा होता है minus R. Plus R and minus R, यानी कि प्लस आर EFFECT और माइनस आर EFFECT, ये टू टाइप्स का होता है। प्लस आर EFFECT और minus R EFFECT, two types का आपका ये बनता है यहां से।
अब देखिए, जैसे हमने INDUCTIVE EFFECT में पढ़ा था पीछे, इससे पहले आप क्या करना, INDUCTIVE EFFECT की वीडियो जरूर देख लेना हमारी, वहाँ से सारी चीजें क्लियर हो जाएँगी। मुझे नहीं लगता कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको और कोई वीडियो या और कहीं से रेजोनेंस पढ़ने की कोई भी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि पूरा हम डिटेल में बिल्कुल रेजोनेंस को पढ़ा रहे हैं। यहाँ बिल्कुल डिटेल में आपको रेजोनेंस देखने के लिए मिल रहा है। अब देखिए ये होता क्या है, इसका का थोड़ा सा वर्णन करते हैं कि सपोज that हमने क्या लिया, एक कंपाउंड लिया, ये रहा C H two double bond C H two single bond C L. C L पर क्या होंगे, लोन पेयर होंगे ही, तीन लोन पेयर होते हैं सी एल पर, ठीक है। तो ये वाला जो ये वाली जो चीज है, ये पीछे वाली, इसे हम नाम दे देते हैं सिस्टम। और एक ये वाली जो चीज है ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा ग्रुप, ठीक है। तो हमने इसको क्या नाम दे दिया, इसको नाम दे दिया सिस्टम, और इसको नाम क्या दे दिया, ग्रुप। अब देखिए यहाँ क्या होता है, जो ग्रुप है क्लोरीन, क्लोरीन की अगर इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की बात करते हैं तो क्लोरीन इसमें डायरेक्टली बॉन्डेड है कार्बन से, है ना, एच तो ऊपर आ जाएगा, यहाँ सी एच टू नहीं होगा, सी एच होगा, ये थोड़ा सा गलती हो गई यहाँ पे, ये सी एच होगा आपका, सी एच टू नहीं होगा। तो क्लोरीन क्या करेगा, क्लोरीन की इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है, तो ये क्या करेगा, ये इसके इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, यानी कि इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने का काम करेगा, ठीक है, या इलेक्ट्रॉन दे देगा इसको। देखिए यहां हम INDUCTIVE EFFECT नहीं पढ़ रहे हैं, क्योंकि बच्चे जो मैंने अभी बात कही है बिल्कुल बच्चे यही लगा देते हैं कि क्लोरीन इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। एक्चुअली क्या करेगा, इसके पास क्या है, इसके पास इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, इसके पास इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या करेगा, सिस्टम को इलेक्ट्रॉन दे देगा, यानी कि सिस्टम को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा। जैसे ही ये सिस्टम को इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो यहां पर जो बनेगा बॉन्ड पाई बनेगा। अब जब पाई बॉन्ड बनेगा तो ये वाला इलेक्ट्रॉन यहां पर चला जाएगा, ठीक है, ऐसा होगा, यानी कि यहां नीचे जो एक स्ट्रक्चर बन जाएगी वो कुछ इस तरह से बन जाएगी, C H two single bond C H और डबल बॉन्ड सी एल। इस सी एल पर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और इस पर आ जाएगा निगेटिव चार्ज, यहां आ जाएगा लोन पेयर और यहां रह जाएँगे दो लोन पेयर। <coughs> यानी कि इसने क्या किया, इसने सिस्टम को इलेक्ट्रॉन दे दिया। इसका इलेक्ट्रॉन कहां गया, सिस्टम में चला गया, यानी कि ग्रुप सिस्टम को इलेक्ट्रॉन दे रहा है। अगर ग्रुप सिस्टम को इलेक्ट्रॉन देता है तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम Positive inductive, positive RESONANCE EFFECT या पॉजिटिव MESOMERIC EFFECT। अगर कोई भी ग्रुप सिस्टम को इलेक्ट्रॉन देता है तो उसको बोला जाता है पॉजिटिव MESOMERIC EFFECT। ठीक है, अब दूसरे शब्दों में यहाँ दूसरे कंपाउंड की बात करते हैं कि यहाँ सपोज दैट एक हम कंपाउंड लेते हैं, और कोई एग्जांपल में भी अभी अब आपको बता देंगे हम। देखिए यहाँ क्या करते हैं हम, यहाँ जैसे हमने क्या लिया, बेंजीन ली, बेंजीन से इसका एग्जांपल भी बता सकते हैं। यहाँ पर क्या ग्रुप था आपका, C double bond O group था, और यहाँ पर क्या था, एच ग्रुप था। ठीक है, यहाँ पर क्या थे, डबल बॉन्ड थे। अब देखिए यहाँ लोन पेयर किसके पास है, लोन पेयर ऑक्सीजन के पास है यहाँ। अब इन दोनों में ऑक्सीजन और कार्बन में आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखते हैं ज्यादा, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है ऑक्सीजन की, और जब ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो यही इस इलेक्ट्रॉन को शिफ्ट करेगा पाई इलेक्ट्रॉन को। जैसे ही ये शिफ्ट करेगा तो वैसे ही यहाँ से इलेक्ट्रॉन ये यहाँ चला जाएगा। यानी कि यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ ये पूरी की पूरी चीज जो है ये क्या है, ये तो है आपका सिस्टम, और ये क्या है, ये आपका ग्रुप। यानी कि यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ ग्रुप सिस्टम से इलेक्ट्रॉन ले रहा है। ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, अगर ग्रुप इलेक्ट्रॉन लेता है तो क्या होता है, निगेटिव होता है, और अगर ग्रुप सिस्टम को इलेक्ट्रॉन देता है तो क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो ऐसे ही दोनों इफेक्ट यहाँ पॉजिटिव और निगेटिव इफेक्ट हैं। ठीक है, तो यहाँ क्या किया जा रहा है, अगर इसकी बात करते हैं हम तो इसमें क्या किया जा रहा है, इसमें किया जा रहा है आपका donation of electron, donation of electron from system to group. ठीक है, और यहाँ क्या किया जा रहा है, इसकी बात करते हैं तो इसमें क्या किया जा रहा है, डोनेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, यहाँ क्या किया जा रहा है, donation of electron from group to system.
ठीक है, तो यहाँ क्या हो रहा है, जो आपके ग्रुप हैं जिनको हम यहाँ ग्रुप लिए जा रहे हैं वो सारे के सारे कौन से हैं, वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हैं, यानी कि वो ग्रुप क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहे हैं सिस्टम को। और यहाँ क्या कर रहा है, ग्रुप इलेक्ट्रॉन खींच रहा है सिस्टम से। तो यहाँ जो आएँगे आपके, ये कौन आएँगे, यहाँ पर आएँगे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, यानी कि जो प्लस आर शो करेंगे वो क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, यानी कि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स जो होंगे वो क्या शो करेंगे, वो पॉजिटिव आर शो करेंगे, यानी कि E D G, electron donating group. <coughs> यहां जो आएँगे, यहां कौन आएँगे, यहां तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, यहां कौ-, कौन आएँगे, देखो यहां क्या किया है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप हो गए। यहां कौन से हो गए बताइए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। यहां कौन आएँगे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आएँगे, इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप, इन्हें क्या बोलते हैं हम, ई डब्ल्यू जी। अब बात आती है कि कौन-कौन से ग्रुप्स ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग हैं, कौन से ग्रुप ऐसे हैं जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग हैं, यानी कि कौन से ग्रुप पॉजिटिव आर शो करते हैं, कौन से ग्रुप निगेटिव आर शो करते हैं। ठीक है, तो यहाँ एग्जाम्पल की बात करते हैं। नीचे एग्जाम्पल्स में कौन कौन से ग्रुप पॉजिटिव आर शो करेंगे, कौन कौन से ग्रुप निगेटिव आर शो करेंगे। तो यहाँ जो एग्जाम्पल है आपके, जैसे कौन है, बॉन्ड ओ एच, ठीक है, bond O R, bond N H R, bond N R two, C L, B R, I, C H three, ये सारे के सारे क्या होंगे आपके, ये सारे के सारे आपके <coughs> इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होंगे। ठीक है, अगर इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसके एग्जाम्पल में कौन आएगा, इसके एग्जाम्पल में आ जाएँगे जैसे आपका आ गया सी डबल बॉन्ड ओ यानी कि कीटोन, और कौन आ गया C double bond O single bond H यानी कि एल्डिहाइड, और कौन आ गया सी एन, और कौन आ गया एन ओ टू, और कौन आ गया सी ओ ओ एच, ठीक है, सी ओ ओ एच, और कौन आ गया, सी ओ ओ आर। ये सारे के सारे ग्रुप जो होंगे आपके, ये होंगे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। ये क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं। यानी कि ये क्या करेंगे, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करेंगे। जबकि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कौन कौन से हैं, वो हैं जैसे O H, O R, N H R, N R two, C L, B R, यानी कि सारे के सारे हेलोजन। अगर एफ आपको कहीं देखना है तो एफ भी इसी में आएगा, लेकिन एफ ऑर्गेनिक में हम बहुत कम पढ़ते हैं क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी बहुत ज्यादा होती है और साइज छोटा होता है, है ना, तो इसकी रिएक्शंस कम देखने के लिए आपको मिलती हैं। चलिए अब इसको थोड़ा सा आगे इसी को एक्सप्लेन करेंगे कि कौन डोनेट करता है। हम एग्जाम्पल के माध्यम से इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि जैसे आपका एग्जाम्पल लेते हैं, एक एग्जाम्पल कौन लेते हैं हम यहाँ कि एक एग्जाम्पल हम यहाँ ले लेते हैं जैसे आपका फिनोल, बेंजीन के ऊपर यहां पर डबल बॉन्ड है और ऊपर क्या है OH, ये रहा OH, इसके पास क्या है, इसके पास है लोन पेयर, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये इन लोन पेयर्स को, इन लोन पेयर्स को यहां शिफ्ट कर देता है, यानी कि रिंग को इलेक्ट्रॉन देता है। जैसे ये रिंग को इलेक्ट्रॉन दे देगा, ये कहां शिफ्ट हो जाएगा, यहां शिफ्ट हो जाएगा। यानी कि आगे जो स्ट्रक्चर बनेगी वो क्या बनेगी, वो कुछ इस तरह से बनेगी। यहां बॉन्ड रह जाएगा डबल, ये रहा, इस पर लोन पेयर और इसी पर चार्ज कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव। यहां एक लोन पेयर आ गया है, इस पर चार्ज आ गया है निगेटिव। <coughs> यानी कि OH ने क्या किया है, OH ने इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं, O ने इलेक्ट्रॉन दे दिए हैं किसको, सिस्टम को। अब सिस्टम को इलेक्ट्रॉन दिए हैं तो यहां पॉजिटिव आर ही लग रहा होगा। अब आगे क्या होगा, आगे ये होगा कि ये वाले जो इलेक्ट्रॉन है ये यहां शिफ्ट कर जाएंगे। जैसे ये यहां शिफ्ट करेंगे ये नीचे आ जाएंगे, ठीक है। तो अब क्या हो गया, बॉन्ड डबल यहां रहा होगा, यहां रहा होगा, ऊपर तो वैसे का वैसा ही है, यहां पर लोन पेयर चार्ज पॉजिटिव, यहां लोन पेयर चार्ज निगेटिव। अब देखिए इससे आगे क्या बनने वाला है, इससे आगे क्या होगा, ये वाला जो बॉन्ड इलेक्ट्रॉन होंगे आपके यहां शिफ्ट करेंगे और ये वाला यहां पहुंच जाएगा। जैसे ये यहां पहुंचेगा तो यहां बॉन्ड डबल आ जाएगा, यहां पर डबल आ जाएगा, ऊपर वैसे ही रहेगा जैसे था, लोन पेयर और चार्ज यहां पे पॉजिटिव, यहां पर लोन पेयर और चार्ज यहां पे निगेटिव, ठीक है। अब नीचे क्या होगा, यहां से चेंज, चेंज होगा, क्या चेंज होगा, ये वाला बॉन्ड यहां शिफ्ट कर जाएगा और यहां फिर से ऊपर से यहां से फिर से ऊपर चला जाएगा। अब जब यहां जाएगा ये, तो जो यहां स्ट्रक्चर बनने वाली है वो क्या स्ट्रक्चर बनेगी, वो स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनेगी, यहां बॉन्ड, यहां बॉन्ड, यहां बॉन्ड और यहां बॉन्ड जो हो गया है वो सिंगल हो गया है फिर से एच, और यहां पर लोन पेयर दो के दो, ठीक है, उतने के उतने ही लोन पेयर आ गए हैं जितने थे। तो ये क्या बन गई है इसकी, ये बन गई है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, किसकी, फिनोल की। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए इतनी सारी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में से जो ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनी है सही कौन सी है, तो इनमें से सही स्ट्रक्चर कोई सी नहीं है। इसकी जो सही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगी वो सही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कौन सी होगी, जो रेजोनेंस हाइब्रिड होगा वो कुछ इस तरह से होगा। ये इसका क्या होगा, ये इसका रेजोनेंस हाइब्रिड होगा, बाकी सारी की सारी क्या होंगी, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगी। तो I hope आपको पता लग गया होगा कि इसमें पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT क्यों है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है कि जो ग्रुप जुड़ा हुआ है उसके पास लोन पेयर हैं और वो लोन पेयर अपने किसको दे रहा है, सिस्टम को दे रहा है। और सिस्टम को अगर कोई भी ग्रुप इलेक्ट्रॉन देता है तो वो क्या कहलाएगा, वही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप कहलाएगा। तो यहाँ OH जो है वो एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, वो सिस्टम को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, इसीलिए ये पॉजिटिव RESONANCE EFFECT शो कर रहा है। ऐसा जरूरी नहीं है कि जो INDUCTIVE EFFECT में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप हैं वो रेजोनेंस में भी इलेक्ट्रॉन, अ, विड्रॉइंग हों, ठीक है। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग रेजोनेंस में अलग हिसाब से होते हैं, इंडक्टिव में अलग हिसाब से होते हैं। ऐसे ही इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग का भी दोनों जगह रोल अलग-अलग है। चलिए आगे एक एग्जांपल लेते हैं निगेटिव INDUCTIVE EFFECT का, ठीक है, निगेटिव INDUCTIVE EFFECT का। देखिए क्या एग्जांपल लेते हैं यहां, बेंजीन, और बेंजीन के ऊपर मैं ले लेता हूं यहां C H O, C double bond O single bond H, और इसके पास क्या होंगे, दो लोन पेयर। देखिए यहां सी <coughs> जो है डायरेक्टली बॉन्डेड है बेंजीन के कार्बन से। अगर यहां कार्बन और ऑक्सीजन में देखते हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा किसकी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा किसकी हो रही है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा हो रही है ऑक्सीजन की। तो ये क्या करेगा, ये बॉन्ड यहां शिफ्ट कर जाएगा और जैसे ही ये बॉन्ड यहां शिफ्ट करेगा तो ये यहां शिफ्ट कर जाएगा। ऐसा होने से होगा क्या, ऐसा होने से ये होगा कि बेंजीन से, यानी कि जो बेंजीन है, बेंजीन से इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ जाएगा, ग्रुप की तरफ जाएगा।
ठीक है, यहां आ गया डबल बॉन्ड, यहां एच, और यहां बॉन्ड कैसा, यहां सिंगल, और ऊपर क्या है, ऊपर है लोन पेयर। चार्ज कैसा आ गया ऊपर, ऊपर चार्ज आ गया है निगेटिव, और यहां पर कैसा आ गया, पॉजिटिव। यानी कि यहां क्या हो रहा है, सिस्टम से इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है। पॉजिटिव रेजोनेंस में क्या हो रहा था, सिस्टम में इलेक्ट्रॉन आ रहा था ग्रुप से। अब आगे क्या होगा, नेक्स्ट रेजोनेटिंग कैसे बनेगी, ये यहां से यहां जाएगा तो पॉजिटिव चार्ज आगे चला जाएगा, वैसे का वैसे ही चलेगा जैसे है। अब यहां पर चार्ज पॉजिटिव, यहां lone pair, double bond C H, और पीछे रहेगा ओ, ओ के पास क्या रहेगा, लोन पेयर तीन और चार्ज निगेटिव। इससे अगर आगे बढ़ते हैं, इससे आगे बढ़ने में क्या होगा, देखो ये यहां आ गया था, अब ये वाला बॉन्ड कहां जाएगा, पीछे आ जाएगा और चार्ज आगे चला जाएगा। चार्ज कैसे आगे जाएगा देखिएगा, यहां पर तो डबल बॉन्ड है ही, यहां भी डबल बॉन्ड, और यहां पर सी सिंगल बॉन्ड एच, और यहां पर ओ, ओ के ऊपर लोन पेयर, चार्ज निगेटिव। ठीक है, समझ आ गया होगा I hope. अब क्या होगा, यहां से यहां पॉजिटिव चार्ज था, अब क्या होगा, यहां से, यहां से ये होगा कि ये बॉन्ड फिर से यहां शिफ्ट करेगा और यहां का लोन पेयर यहां पर ही आ जाएगा। तो आगे जो बनने वाली स्ट्रक्चर होगी वो क्या होगी, बेंजीन के ऊपर सी एच और यहां रह गया होगा डबल बॉन्ड और इसके पास रह गए होंगे लोन पेयर, ये स्ट्रक्चर बन जाएगी, है ना। तो इस तरह से पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर किसकी बन जाती हैं, <coughs> ये बन जाती हैं आपकी बेंजल्डिहाइड की, यानी कि बेंजीन के ऊपर सी एच ओ की पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती हैं। लेकिन बात फिर वही आती है कि इनमें से सही स्ट्रक्चर कौन सी है। तो ये जितनी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं इनमें से कोई भी रेजोनेंस हाइब्रिड नहीं है। सही स्ट्रक्चर कौन सी है, सही स्ट्रक्चर कुछ ये वाली आएगी, बेंजीन के ऊपर सी एच ओ। तो ये स्ट्रक्चर जो होगी सही स्ट्रक्चर होगी, ठीक है। बेंजीन की सही स्ट्रक्चर जो करेक्ट स्ट्रक्चर आएगी वो ये आएगी। तो आपको पता लग गया होगा, यहां से देखो कंक्लूड करते हैं हम। कंक्लूजन में क्या पता लगा होगा कि जितने भी ऐसे ग्रुप हैं, कैसे ग्रुप, ऐसे ग्रुप यानी कि जो ग्रुप ऐसे हैं जिनके पास एक ऐसा एटम है, एटम जिसके पास क्या है, लोन पेयर है, और ये लोन पेयर वाला एटम क्या है, directly bonded to, directly bonded to the system, तो ये क्या करेगा, ये प्लस आर शो करेगा। ठीक है, <coughs> समझ आ गई बात। यानी कि कोई भी ऐसा ग्रुप जिसका जो एटम डायरेक्टली सिस्टम से अटैच्ड है, अगर उसके पास लोन पेयर है तो वो पॉजिटिव आर शो करेगा। जितने भी ग्रुप थे आप देख लीजिए किसी को भी, इसमें, इसमें कौन बॉन्डेड होता है, ओ बॉन्डेड होता है। अब ओ बॉन्डेड होता है तो ओ के पास होते हैं लोन पेयर, तो ये पॉजिटिव आर शो कर रहा है। इसमें भी लोन पेयर ओ के पास होते हैं और ओ ही बॉन्डेड होता है। इसमें भी एन बॉन्डेड हो रहा है तो एन के पास लोन पेयर है, इसमें एन के पास लोन पेयर है, इसमें सी एल के पास लोन पेयर है, ठीक है, इसमें बी आर के पास लोन पेयर है, इसमें आई के पास लोन पेयर है, ठीक है, और इसमें जो सी एच थ्री है, सी एच थ्री का थ्री का रोल थोड़ा सा अलग है, इसे बाद में बताएंगे, थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे इसको बाद में, नेक्स्ट जो वीडियो आएगी हमारी। अब यहां देखते हैं सी बॉन्डेड है, सी के पास लोन पेयर नहीं है, सी बॉन्डेड है, सी के पास लोन पेयर नहीं है, सी बॉन्डेड है, लोन पेयर नहीं है, एन बॉन्डेड है, लोन पेयर नहीं, लोन पेयर नहीं, लोन पेयर नहीं। तो जिसमें लोन पेयर बॉन्डेड एटम के पास नहीं है वो शो करेगा positive inductive effect, sorry negative inductive effect, और जिसमें बॉन्डेड एटम के पास लोन पेयर है वो शो करेगा पॉजिटिव INDUCTIVE EFFECT। तो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर हमारा INDUCTIVE EFFECT का वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा तो INDUCTIVE EFFECT का वीडियो देख लें, और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, <coughs> वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें कि जिससे जरूरतमंद जो बच्चे हैं उनको ये वीडियो मिल पाए और वो भी इन चीजों के बारे में अच्छे से अध्ययन कर पाए। हमारा जो नेक्स्ट वीडियो आएगा वो आएगा कि हम किसी भी कंपाउंड के एसिडिक और बेसिक नेचर को INDUCTIVE EFFECT और RESONANCE EFFECT के की हेल्प से कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, कैसे उनमें हाइपर कंजुगेशन अप्लाई होता है, कैसे उनमें ऑर्थो EFFECT अप्लाई होता है। Thanks for watching.